ये जो काउंटर देख रहे हैं इसका काम चल रहा है दोस्तों, ये अभी तक पूरा नहीं हुआ है, लेकिन इसमें ग्लास को कैसे लगाना है, जो स्लाइडिंग ग्लास है किस तरह से लगाया जाता है, और स्लाइडिंग में आप दरवाज़ा भी बना सकते हैं और जो खिड़की है उसको भी बना सकते हैं।
काम
और ये जो ग्लास है इस ग्लास के ऊपर में हम सिलिकॉन लगा के इसका जो ऊपर का जो टॉप है उसको हम लगा देंगे दोस्तों। और इसमें लाइटिंग भी हमने लगा दिया है, इस टाइप का देखने को मिलेगा आपको रात के टाइम में दोस्तों। और ये जो ग्लास अभी हमने फिटिंग किया है इस टाइप से जो स्लाइडिंग जो ग्लास होता है किस तरह का व्हील लगाना है और कैसे स्लाइडिंग ग्लास को लगाना है इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा दोस्तों। इस टाइप से जो स्लाइडिंग दरवाज़ा भी आप बना सकते हैं दोस्तों और जो खिड़की है उसको भी आप बना सकते हैं।
लेकिन चैनल और व्हील को चेंज करके आप बड़ा प्लाई का डोर को भी लगा सकते हैं और विंडो को भी लगा सकते हैं। इस वीडियो में मैं ग्लास का जो स्मॉल साइज़ का डोर है, इस टाइप का जो डोर है उसको मैं कैसे लगाया जाता है इस वीडियो में पूरा डिटेल्स से दिखाने जा रहा हूं दोस्तों। वीडियो को पूरा देखते रहना।
ये अलमारी है, अलमारी में किस तरह से फिटिंग किया जाता है स्लाइडिंग ग्लास को अभी मैं दिखाने जा रहा हूँ। सबसे पहले व्हील का जो कटिंग है इसको कर लेना है ग्लास में, और ये जो व्हील है व्हील को तीन सौ छोड़ के ग्लास को कटिंग करना पड़ेगा।
और उसका बाद जो ग्लास है, ग्लास को
कुछ इस टाइप से राउंड कटिंग कर लेना है दोस्तों, तभी आपका जो व्हील है व्हील एकदम आसानी से लगा सकते हैं। देखिए अभी मैं किस तरह से ये जो व्हील है व्हील को मैं लगा रहा हूँ, इस टाइप से व्हील को लगा देना है।
और
इस व्हील का साथ में ही फेविकॉल का जो डेंड्राइट आता है उसको लगा देना है दोस्तों। उसका बाद ही आप ग्लास को चला सकते हैं, स्लाइडिंग कर सकते हैं। अभी ये जो चैनल है इसमें जो हमने अभी चैनल लगाया है इस चैनल को किस तरह से लगाना है उसको भी मैं दिखाऊंगा दोस्तों।
और इस वीडियो को पूरा देखते रहना दोस्तों, चैनल को कैसे लगाना है, ग्लास को कैसे फिटिंग करना है, पूरा जानकारी आपको मिल जाएगा। और काम अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना दोस्तों, और चैनल में अगर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और ये जो चैनल अभी देख रहे हैं इस चैनल में सबसे पहले एक कील के मदद से थोड़ा होल कर लेना दोस्तों। प्लास्टिक का अगर ग्लास चैनल होगा तो उसमें आपको होल करने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये थोड़ा हार्ड है इसलिए हमने इसमें एक कील के मदद से थोड़ा इस टाइप से थोड़ा होल कर दिया है। और होल करने के बाद इसमें हम जो हाफ इंची का जो कील है उसको हम ठोकेंगे। और ये जो कील देख रहे हैं दोस्तों ये थ्री फोर साइज़ का हाफ इंची का कील है दोस्तों, और इसको ही हम लगाएंगे। अगर इससे भी आपको मोटा साइज़ का जो कील है वो मिल जाए तो आप लगा सकते हैं और भी काम अच्छा होगा तभी, क्योंकि ये जो कील है दोस्तों उतना मोटा नहीं है, इसलिए इस कील से अगर हाफ इंची का एक बड़ा साइज़ का कील आता है मोटा साइज़ का उसको लगाएंगे तो थोड़ा मजबूत होगा। अगर आप होल करेंगे बड़ा दो इंची का कील से या डेढ़ इंची का कील से तो ये आर पार भी हो सकता है, इसलिए होल को थोड़ा कमती करके करना, ज़्यादा ज़ोर से इसको होल नहीं बनाना है, यानी कि बड़ा होल नहीं बनाना है, तभी ये जो कील है आर पार हो सकता है। अभी कैसे ठोकना है थोड़ा मैं दिखा देता हूँ। इस टाइप से दो इंची का कील लेके इसको ठोक देना है। पहले हाफ इंची का कील को लगा के दो इंची का कील से हमने इसको ठोक दिया है दोस्तों, और चैनल को हमने लगा दिया है। अभी इस टाइप से हमने चैनल को लगा दिया है और नीचे का जो चैनल है उसको नहीं लगाना है दोस्तों, उसको बाद में गिलास का साथ में लगाना है। और ये जो कील से आप होल करेंगे, होल करने के बाद पीछे के साइड में इस तरह से थोड़ा बढ़ जाता है, उसको कटिंग कर देना है दोस्तों। सुरसी की मदद से आपको कटिंग कर लेना है, तभी आपका जो चैनल है, ग्लास जो चैनल है, गैप नहीं होगा। लेकिन इस हिस्से को अगर कटिंग नहीं करेंगे तो चैनल में थोड़ा गैप दिखाएंगे दोस्तों, इसलिए इसको कटिंग कर लेना, उसका बाद चैनल को लगा देना। अभी ये जो व्हील है, व्हील को किस तरह से डेंडाइट लगा के हम फिटिंग करेंगे थोड़ा मैं दिखा देता हूँ। देखिए इस टाइप से ये जो व्हील है, व्हील को खोल लेना, उसका बाद ये जो फेविकॉल डेंडाइट है इसको लगा देना है दोस्तों, थोड़ा ज़्यादा दे देना। उसका बाद इसको इस टाइप से लगा देना। ये जो व्हील है, व्हील को ग्लास का जो खासा है उसमें भर देना है दोस्तों। और भरने के बाद कम से कम पाँच मिनट इसको रखना, तभी आपका जो डेंडाइट है, डेंडाइट सही तरह से सूख जाएगा। और सूखने के बाद ही इसको लगाना है दोस्तों। और अगर आप सूखने से पहले ही इसको लगाएंगे तो ये जो व्हील है, व्हील इधर उधर हिल जाएगा। इस टाइप से ये जो व्हील है, व्हील में एकदम अच्छी तरह से डेंडाइट को लगा देना, लगा के इसको कम से कम पाँच मिनट रखना है। और डेंडाइट को लगाने के बाद इस टाइप से थोड़ा बेरिंग को सला देना, तभी आपका जो बेरिंग है, बेरिंग फ्री हो जाएगा। उसमें अगर डेंडाइट रहेगा भी तो एकदम अच्छी तरह से वो चल जाएगा। ऐसे पूरा लगा देना है। अभी मैं ये जो व्हील है, व्हील सारा व्हील को हमने लगा दिया है। लगाने के बाद दो ग्लास को अभी मैं इस टाइप से एक चैनल में बिठा दिया हूँ। इस टाइप से चैनल में ग्लास को बिठा लेना है और बिठाने के बाद इसको नीचे के साइड से आपको इसको लगाना है दोस्तों। इस टाइप से इसको लगाना है। अभी मैं कैसे लगा रहा हूँ आप लोग देख ही सकते हैं। ऐसे पूरा लगाना है दोस्तों। और कभी भी पूरा चैनल को नहीं लगाना है। और जो कारपेंटर है, जो पुराना कारपेंटर है उसको तो मालूम है, लेकिन जो न्यू कारपेंटर है उसको मालूम नहीं है।
इसलिए
इस वीडियो के द्वारा मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों। ये जो दोनों ग्लास अभी देख रहे हैं, इसको थोड़ा गैप कर लेना है और ऊपर का जो चैनल है, चैनल का खासा में दोनों को पहले भर देना है। उसका बाद नीचे का जो चैनल है उसको थोड़ा इस टाइप से करके इसको भर देना है दोस्तों। ऐसे पूरा थोड़ा धीरे धीरे करके इसको लगा देना है और आगे जो चैनल है, चैनल को खींच लेना है। अगर गैप थोड़ा बहुत इधर उधर होगा तो ऐसे पूरा खींच लेना है और बराबर जगह जगह अगर होगा तो उसको आप सही तरह से लगा सकते हैं। और उसको कैसे लगाना है थोड़ा मैं उसको भी दिखा देता हूँ। देखिए ऐसे पूरा दोनों गिलास को बिठा देना है। बिठाने के बाद जो ऊपर जो चैनल का जो खासा है उसमें आपको ऐसे पूरा भर लेना है। अगर बड़ा गिलास होगा तो दो आदमी का ज़रूरत पड़ेगा, लेकिन ये छोटे साइज़ का ग्लास है इसलिए एक आदमी से ही इसको आप लगा सकते हैं, इजीली लगा सकते हैं। देखिए इस टाइप से इसको लगाना है दोस्तों। और ये जो चैनल है, चैनल को एकदम आगे धकेल देना है। उसका बाद आपका जो ग्लास है ऐसे पूरा फ्री हो जाएगा और आपका जो काम है पूरा हो जाएगा।
और इस टाइप का ग्लास का जो साइज़ है कैसे कटिंग करना है थोड़ा मैं बता देता हूं दोस्तों।
और
खड़ा जो साइज़ है उसको व्हील के हिसाब से कटिंग करना पड़ेगा। व्हील अगर आपको इस टाइप का जो व्हील है
उसको अगर लगाना है तो तीन सूत छोड़ के कटिंग करना पड़ेगा। और चैनल जो है चैनल और चैनल के लिए भी एक सूत छोड़ देना है दोस्तों। चैनल का जो नाब है उसको एक सूत छोड़ के इसको कटिंग करना। और जो लंबाई जो है ग्लास का जो लंबाई है उसको सेंटर से दो इंची बड़ा करके कटिंग करना। सेंटर को नाप लेना है, उसका बाद दो इंची बड़ा करके दो पीस को कटिंग कर देना है दोस्तों। तभी आपका जो ग्लास है ग्लास में गैप नहीं रहेगा, एकदम सही तरह से काम हो जाएगा। अभी ये जो काम है पूरा हो गया है दोस्तों। और इस काम को अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल में अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नया वीडियो में।